नमस्कार दोस्तों, हम देख रहे थे मनोविज्ञान के अंदर यूनिट के अनुसार प्रश्न उत्तर, और आज हमारी रहेगी मनोविज्ञान की फ़िफ्थ यूनिट। दोस्तों मनोविज्ञान फ़िफ्थ यूनिट के 50 महत्वपूर्ण प्रश्न आपके सामने लेकर आया हूं, जो विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं में पहले आ चुके हैं और बार-बार एग्जामों के अंदर रिपीट होते रहते हैं। तो अंत तक मेरे साथ बने रहें और देखते रहें ये 50 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। आप सभी का मैं स्वागत करता हूं YouTube channel Kuchaman online classes पर। जो नए साथी है वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और एक बार सभी मित्र वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दें। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, सीखने के लिए आकलन, सीखने के लिए आकलन अभिप्रेरणा को बढ़ावा देता है। सही बात है दोस्त, पहला ही ऑप्शन सही रहेगा आपका। सीखने के लिए जो आकलन होता है वो अभिप्रेरणा को क्या करता है, बढ़ावा देता है। एक नंबर ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर दो, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सतत व व्यापक मूल्यांकन के लिए सही नहीं है? देखिए दोस्तों, पहला है ये एक विद्यालय आधारित मूल्यांकन है, ये तो सही है। ये विद्यार्थियों में तनाव को कम करता है, ये भी सही है। इसमें नंबरों के स्थान पर ग्रेड का प्रयोग होता है, ये भी सही है। इससे शिक्षकों पर बोझ बढ़ जाता है, बोझ नहीं बढ़ता है। चार नंबर ऑप्शन आपका सतत व व्यापक मूल्यांकन के लिए सही नहीं है, सही रहेगा यहाँ पे ऑप्शन नंबर चार आपका। क्वेश्चन नंबर तीन में चलते हैं। तीन नंबर क्वेश्चन है, विद्यार्थियों के सीखने में जो रिक्तियां रह जाती है उनके निदान के बाद चाहिए सघन अभ्यास कार्य, समुचित उपचारात्मक कार्य होना चाहिए। विद्यार्थियों के सीखने में जो रिक्तियां रह जाती हैं उनके निदान, निदानात्मक के बाद क्या होता है, उपचारात्मक, तो उनके निदान के बाद समुचित उपचारात्मक कार्य होना चाहिए। दो नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर चार देखिए, विज्ञान में मूल्यांकन, विज्ञान में मूल्यांकन पूर्णतया वैज्ञानिक तथा बहुविकल्पनीय परीक्षण होना चाहिए। विद्यार्थियों से क्रियाकलापों के अंत में होना चाहिए। विज्ञान में मूल्यांकन सभी क्रियाकलापों का एकीकृत भाग होना चाहिए। तीन नंबर ऑप्शन आपका यहाँ पे सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर पांच में चलिए दोस्तों, आकलन प्रक्रिया के दौरान देविका की उत्तेजना ऊर्जापूर्ण होती है, जबकि राजेश की उत्तेजना अनुत्साही है। उन दोनों के भावात्मक अनुभवों का अंतर किससे संबंध है दोस्तों? भावात्मक जो अनुभव का अंतर है वो किससे संबंध है? अनुकूलन का स्तर से। एक नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलिए, क्वेश्चन नंबर सिक्स, प्राथमिक स्तर पर मूल्यों की शिक्षा देने की सर्वोत्तम विधि है। प्राथमिक स्तर पर मूल्यों की शिक्षा देने की सर्वोत्तम विधि कौन सी होती है? मूल्यों के महत्व को बताना, मूल्यों के पालन न करने पर दंडित करना, अध्यापक के व्यवहार में मूल्य स्थापन या उपरोक्त सभी। तीन नंबर, प्राथमिक स्तर पर अगर मूल्य की आप शिक्षा देना चाहते हैं तो उसका सर्वोत्तम विधि या सर्वोत्तम तरीका रहेगा कि अध्यापक खुद के व्यवहार में मूल्य स्थापित करे। तीन नंबर ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर सात, मूल्यों के वर्गीकरण में सम्मिलित नहीं है। आध्यात्मिक मूल्य, येन केन प्रकारेण धनार्जन का मूल्य, नैतिक मूल्य, सांस्कृतिक मूल्य। ये धनार्जन का मूल्य है जो आपके मूल्यों में सम्मिलित नहीं है। दो नंबर ऑप्शन आपका यहाँ पे सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलिए, निम्नलिखित में से कौन सी मूल्यांकन की प्रविधि है? प्रश्नावली है, साक्षात्कार है, मत सूची है। ये सभी, ये सभी की सभी जो विधियां दी गई है प्रविधियां, ये मूल्यांकन की है दोस्तों। चार नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर नौ देखिए, विद्यार्थियों की उपलब्धि का मूल्यांकन करने के लिए शालाओं में उपयोग में आने वाली विधियां हैं कौन सी है दोस्तों? देखिए पूछा क्या है कि विद्यार्थी की उपलब्धि का मूल्यांकन करने के लिए शालाओं में उपयोग में आने वाली विधियां, परिमाणात्मक एवं गुणात्मक विधि। दो नंबर ऑप्शन आपका यहां पे सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर दस है, मूल्यांकन का उद्देश्य है। मूल्यांकन का उद्देश्य क्या होता है दोस्तों? बच्चे को उत्तीर्ण या अनुत्तीर्ण घोषित करना सही है। बच्चे ने क्या सीखा यह जानना यह भी सही है। बच्चे के सीखने में आई कठिनाई को जानना यह भी, ये तीनों के तीनों मूल्यांकन के क्या है, उद्देश्य हैं। उपयुक्त सभी, चार नंबर ऑप्शन आपका यहाँ पे सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह में चलते हैं, निर्देशन एवं अधिगम के बीच समानता है। निर्देशन एवं अधिगम के बीच समानता है, ये दोनों क्या समानता है निर्देशन और अधिगम में? क्योंकि चाहे निर्देशन हो चाहे अधिगम हो, दोनों क्या होते हैं, छात्र केंद्रित होते हैं। दोनों क्या है, छात्र केंद्रित। एक नंबर ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर बारह है, अनुदेशन का प्रणाली उपागम है। अनुदेशन का प्रणाली उपागम कौन सा है? शिक्षक केंद्रित, बाल केंद्रित, कक्षा कक्ष केंद्रित या समस्या केंद्रित? अनुदेशन का प्रणाली उपागम होता है वो समस्या केंद्रित होता है दोस्तों। चार नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर तेरह है, निर्देशन दिया जाना चाहिए समस्या होने पर, विद्यालय जीवन में, विषय चयन के समय या आजीवन। निर्देशन हमेशा देना चाहिए, आजीवन निर्देशन देना चाहिए। चार नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर चौदह देखिए, निम्नलिखित में से किस अनुदेशन सामग्री की अधिकता होती है? पाठ्य पुस्तक, कार्य पुस्तक, स्व अनुदेशन पुस्तिका या संसाधन इकाई। ध्यान से पढ़े क्वेश्चन को। निम्नलिखित में से किस अनुदेशन सामग्री की अधिकता होती है? संसाधन इकाई की। चार नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, विद्यार्थी और शिक्षक के बीच की एक संवादात्मक प्रक्रिया जो उनके सीखने के वातावरण में बदलाव लाती है वह कौन सी है? मूल्यांकन है, आंकलन है, दोनों है दोस्तों। ये तीन नंबर ऑप्शन आपका यहाँ पे सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर सोलह है, अधिगम का शिक्षा में योगदान है।
अधिगम का शिक्षा में क्या योगदान है? व्यवहार परिवर्तन में अधिगम है, नवीन अनुभव प्राप्त करने में अधिगम है, समायोजन में अधिगम है। ये सभी है जो अधिगम का शिक्षा में क्या है, योगदान है। उपरोक्त सभी चार नंबर ऑप्शन यहाँ पे सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर सत्रह आपकी स्क्रीन पे, एक अध्यापक या अध्यापिका को किसी विषय की अपनी अवबोधनात्मक को प्रतिबिंबित करते हुए संकलनात्मक मानचित्र का निर्माण करने को कहता कहती है, वह है रचनात्मक आकलन कर रहा है या कर रही है। यह बहुत अच्छा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दो नंबर दोस्तों, दो नंबर ऑप्शन यहाँ पे आपका सही रहेगा। आगे चलिए क्वेश्चन नंबर अठारह की ओर। क्रियात्मक अनुसंधान का प्रमुख कार्य क्या होता है? क्रियात्मक अनुसंधान का प्रमुख कार्य स्थानीय समस्याओं का समाधान करना। याद रखना, क्रियात्मक अनुसंधान का प्रमुख कार्य स्थानीय समस्याओं का समाधान करना होता है। दो नंबर ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, एक शोधकर्ता के रूप में आप निम्नलिखित में से कौन से शीर्षक को अनुसंधान प्रस्ताव में सम्मिलित नहीं करेंगे? देखिए, अनुसंधान समस्या की पृष्ठभूमि को सम्मिलित करेंगे, अनुसंधान के उपकरण सम्मिलित करेंगे, अनुसंधान के लिए मूल विस्तृत व्याख्या इसको सम्मिलित नहीं करेंगे। तीन नंबर ऑप्शन आपका यहाँ पे सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर बीस है, ncf 2005 की संस्तुतियों के अनुसार कक्षा एक एवं कक्षा दो के विद्यार्थियों के लिए मूल्यांकन का तरीका होना चाहिए। कैसा होना चाहिए? प्रेक्षण के आधार पर मूल्यांकन होना चाहिए कक्षा एक और कक्षा दो का। चार नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी संज्ञानात्मक क्रिया दी गई सूचना के विश्लेषण के लिए प्रयोग में लाई जाती है? कौन सी दोस्तों? वर्णन करना, पहचान करना, अंतर करना या वर्गीकृत करना? अंतर करना। तीन नंबर ऑप्शन आपका यहाँ पे सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर है हमारा बाईस दोस्तों, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? देखिए, शिक्षक द्वारा प्रश्न पूछना कि संज्ञानात्मक विकास में बाधक है। विकास और सीखना समाज सांस्कृतिक संदर्भों से अप्रभावित रहते हैं। शिक्षार्थी एक निश्चित तरीके से सीखते हैं। खेलना संज्ञान और सामाजिक दक्षता के लिए सार्थक है। दोस्तों पहला, दूसरा और तीसरा तीनों यहाँ पे असत्य है। चौथा है जो आपका क्या है यहाँ पे सही है। चार नंबर ऑप्शन, खेलना संज्ञान और सामाजिक दक्षता के लिए क्या है, सार्थक है। आगे चलिए क्वेश्चन नंबर तेईस, ncf 2005 किस प्रकार की शिक्षण प्रणाली को प्रोत्साहित करता है? ncf 2005 तो समावेशी शिक्षण प्रणाली को प्रोत्साहित कर रहा है, तो एक नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 25, एक बालक को वस्तुओं को देखने में कुछ समस्या है, उसका दाखिला ncf 2005 के आधार पर किस विद्यालय में होना चाहिए? किस विद्यालय में? वस्तुओं को देखने में कुछ समस्या है तो ncf 2005 के अनुसार उसका दाखिला समावेशी विद्यालय के अंदर होना चाहिए। तीन नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005 की संस्तुतियों के संबंध में कौन सा कथन सत्य नहीं है? देखिए, पहला, विश्वविद्यालयों को राजनीति से मुक्त रखना, ज्ञान को बाह्य जीवन से जोड़ना, राष्ट्र के प्रजातांत्रिक मूल्यों का सम्मान करना, परीक्षा में लचीलापन होना। पहला ये जो आपकी राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005 की संस्तुतियां हैं उनके संबंध में गलत है, सही नहीं है। एक नंबर ऑप्शन आपका यहाँ पे सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा 27 नंबर, एक शिक्षिका अपने शिक्षा शिक्षार्थियों की इस रूप में मदद करना चाहती है कि वे इस एक स्थिति की अनेक दृष्टिकोणों की सराहना कर सके। वह विभिन्न समूह में एक स्थिति पर वाद विवाद करने के अनेक अवसर उपलब्ध कराती है। वाइगोत्स्की के परिप्रेक्ष्य के अनुसार उसमें शिक्षार्थी विभिन्न दृष्टिकोणों को आत्मसात करेंगे। दो नंबर ऑप्शन, और अपने तरीके से उस स्थिति के अनेक परिप्रेक्ष्य विकसित करेंगे। दो नंबर ऑप्शन यहाँ पे सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर 28 देखिए, आप कक्षा में एक बच्चा रोज आपको परेशान करने के लिए अप्रासंगिक प्रश्न पूछता है, आप क्या करेंगे? क्या करेंगे आप? आप उससे बातचीत करेंगे। तीन नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा सर्वे दृश्य सामग्री का उद्देश्य है? देखिए, पहला है शिक्षक को प्रभावशाली बनाना, यह तो है। छात्रों में सृजनात्मकता उत्पन्न करना, यह भी है। छात्रों को क्रियाशील बनाना, यह भी है। विषय वस्तु में अरुचि उत्पन्न करना, यह नहीं है। एक दो तीन है तो सही रहेगा एक नंबर ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलिए, सीता ने हाथ से दाल और चावल खाना सीख लिया है। जब उसे दाल और चावल दिए जाते हैं तो वह दाल व चावल मिलाकर खाने लगती है। उसने चीजों को करने के लिए अपनी स्कीमा में दाल और चावल खाने को कर लिया है। क्या कर लिया? दाल और चावल खाने को अनुकूलित कर लिया है। तीन नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलिए, क्वेश्चन नंबर इकतीस, शिक्षार्थियों में व्यक्तिगत भिन्नताओं को संबोधित करने के लिए एक विद्यालय किस प्रकार का सहयोग उपलब्ध करवा सकता है? बाल केंद्रित पाठ्यचर्या का पालन करना और शिक्षार्थियों को सीखने के अनेक अवसर उपलब्ध करवाना।
दो नंबर ऑप्शन आपका यहाँ पे सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, क्वेश्चन नंबर बत्तीस। जिन विद्यालयों में समेकित शिक्षा दी जाती है उस विद्यालय में शिक्षकों को किस क्षेत्र विशेष में प्रशिक्षित करना चाहिए? विशेष आवश्यकता वाले बच्चों की पहचान और शिक्षण में। एक नंबर ऑप्शन आपका यहाँ पे सही रहेगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। अपनी कक्षा के एक विद्यार्थी की प्रवृत्ति को यदि शिक्षक बदलना चाहता है तो उसे क्या करना चाहिए? उसके समूह के सभी सदस्यों की प्रवृत्ति बदलनी होगी। एक विद्यार्थी की प्रवृत्ति आप तब तक नहीं बदल सकते जब तक उसके सभी साथियों की प्रवृत्ति आप नहीं बदल सकते हो। तीन नंबर ऑप्शन आपका यहाँ पे सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर चौंतीस में चलते हैं। शिक्षण प्रक्रिया में निम्नलिखित में से किसका भली प्रकार ध्यान रखना चाहिए? विद्यार्थियों की सक्रिय सहभागिता का। शिक्षण प्रक्रिया प्रक्रिया है उसके अंदर भले प्रकार से अगर हम ध्यान रखते हैं तो वह है विद्यार्थियों की सक्रिय सहभागिता। आगे चलिए क्वेश्चन नंबर पैंतीस की ओर। यदि एक शिक्षार्थी यदि एक शिक्षार्थी कक्षा में निश्चित लक्ष्य को प्राप्त करने में असफल होता है तो यह प्रदर्शित करता है शिक्षार्थी की असफलता, कक्षा की असफलता, विद्यालय की असफलता या माता-पिता की असफलता। बहुत अच्छा क्वेश्चन है यार। एक शिक्षार्थी है वो कक्षा में निश्चित लक्ष्य को प्राप्त करने में असफल होता है, कक्षा की बात हो रही है मतलब यह विद्यालय की असफलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलिए, निम्न में से कौन सा कथन समझ के लिए शिक्षण को प्रदर्शित नहीं करता है? देखिए दोस्तों, विद्यार्थियों से किसी घटना या प्रत्यय को उसके अपने शब्दों में व्यक्त करने को कहना, यह तो समझ के लिए शिक्षण को प्रदर्शित कर रहा है। आगे, विद्यार्थियों को किसी नियम की कार्य प्रणाली उदाहरण देते हुए समझाना, यह भी कर रहा है। विद्यार्थियों को समानता व असमानता देखने तथा समरूपता उत्पन्न कराने में मदद करना, यह भी कर रहा है। लेकिन चौथा भी देख लें साथ में, विद्यार्थियों को विलगित तथ्य तथा प्रक्रियाओं को याद करने के योग्य बनाना, यह नहीं कर रहा है। चार नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलिए, ब्लूम के वर्गीकरण के आधार पर उद्देश्य आधारित प्रश्नों के निर्माण में कौन सा विकल्प असंगत है? विश्लेषण, मूल्यांकन, आत्मानुभूति या अनुप्रयोग? आत्मानुभूति, यह विकल्प असंगत है। तीन नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलिए, निम्नलिखित व्यक्तियों में से कौन अपने बच्चों को आंतरिक प्रेरणा दे रहा है?
देखिए पहला है, फादर रॉबर्ट अपनी कक्षा के उन बच्चों को चॉकलेट देते जो अच्छा व्यवहार करते हैं, यह आंतरिक प्रेरणा नहीं हुई। अगली कक्षा में कक्षा उन्नति पाने पर नंद कुमार अपने पुत्र को कहानी की पुस्तकें देते हैं, यह भी आंतरिक प्रेरणा नहीं हुई। अपने पुत्र के जन्मदिन पर गिरिजेश कुमार दावत देते हैं, यह भी कोई आंतरिक प्रेरणा नहीं है। चौथा देखिए, विज्ञान विषयों में सर्वोच्च अंक पाने पर राकेश कुमार अपने पुत्र की प्रशंसा करते हैं, यह हुई आंतरिक प्रेरणा। चार नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलिए, एक अच्छा विद्यालय निम्न में से किससे बचता है? किससे बचता है दोस्तों? लैंगिक पक्षपात से। तीन नंबर ऑप्शन आपका सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर चालीस है, निम्नलिखित में से कौन सा शिक्षण का एक नवाचारी स्रोत है? कौन सा है दोस्तों? इंटरनेट। दो नंबर ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर इकतालीस में चलते हैं, विद्यार्थियों की शिक्षण में अधिक से अधिक भागीदारी निम्नलिखित विधि के द्वारा संभव है। कौन सी विधि के द्वारा? व्याख्यान, पाठ्यपुस्तक, सर्वे दर्शे या वार्तालाप? वार्तालाप विधि के द्वारा। चार नंबर ऑप्शन सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर बयालीस में चलिए, निम्न में से कौन सा विद्यालय का मुख्य कार्य नहीं है? देखिए, विद्यालय हमारी सांस्कृतिक विरासत को संरक्षित व प्रेक्षित करते हैं, यह तो है मुख्य कार्य। विद्यालय सांस्कृतिक परिवर्तन के लिए यंत्र का कार्य करते करते हैं, यह भी है दोस्तों। यंत्र का कार्य करते हैं, यहाँ पे ये क्या नहीं है दोस्तों, यह भी सही है। विद्यालय संपूर्ण बालक को उसके उच्चतम स्तर तक विकसित करते हैं, यह भी है। विद्यालय जातिवाद के कारण विद्यार्थियों में बुरी भावना का विकास कभी नहीं करते, ये गलत दिया गया आपका। चार नंबर ऑप्शन यहाँ पे सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलिए, विद्यार्थियों के अकादमिक निष्पादन को सुधारा जा सकता है यदि अभिभावकों को उत्साहित किया जाए, बच्चों के कार्य का निरीक्षण करने के लिए, अधिक ट्यूशन का प्रबंध करने के लिए, इसके बारे में चिंतन न होने के लिए या शिक्षकों से बार बार अंत कर अंतक्रिया करने के लिए। चार नंबर ऑप्शन क्या रहेगा? सही रहेगा। क्वेश्चन नंबर चौवालीस, यदि कोई बच्चा विद्यालय में हमेशा देर से पहुंचता है तो आप क्या करेंगे? बच्चे से बातचीत करके कारण जानने का प्रयास करेंगे। चार नंबर ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलिए, स्कूलों में अधिकतर शिक्षकों में अपने छात्रों के लिए किसका सर्वाधिक अभाव पाया जाता है? घृणा का। चार नंबर ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलिए, यदि कक्षा में पढ़ाते समय आपको महसूस होता है कि अचानक सभी बच्चे पढ़ने में रुचि नहीं ले रहे तो आप क्या करेंगे? कोई ध्यान नहीं देंगे और पढ़ाना जारी रखेंगे, पढ़ाना बंद कर देंगे, बच्चों को ध्यान देने को कहेंगे, कारण जानने की कोशिश करेंगे। चार नंबर ऑप्शन यहाँ पे सही रहेगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सैंतालीस, शिक्षण अधिगम प्रक्रिया की दृष्टि से एक अच्छा शिक्षक वह है जो जो सोचता है कि बातचीत को सीखने के संसाधन के रूप में उपयोग किया जा सकता है। चार नंबर ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानाध्यापक या वरिष्ठ शिक्षक के लिए विद्यालय में कौन सी नेतृत्व शैली बेहतर है? सत्ताधारी नेतृत्व, प्रजातांत्रिक नेतृत्व, अहस्तक्षेपी नेतृत्व या इनमें से कोई नहीं? प्रजातांत्रिक नेतृत्व है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलिए, अध्यापन के समय अध्यापक को निम्नलिखित में से किसका सर्वाधिक ध्यान रखना चाहिए? व्यक्तिक भिन्नता का। तीन नंबर ऑप्शन सही रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से स्मरण करने की कौन सी विधि है? मिश्रित विधि भी है और विचार साहचर्य विधि भी है। तीन नंबर एक और दो सही रहेगा। और चलते हैं मित्रों आज के हमारे अंतिम क्वेश्चन की ओर। निम्नलिखित में से कौन से युग्म के सही होने की संभावना सबसे कम है? पहला है, बच्चे भाषा के भाषा में निश्चित, बच्चे भाषा के बारे में निश्चित है, के बारे में निश्चित चोमस्की ज्ञान के साथ प्रवेश करते हैं। दूसरा है, भाषा और विचार प्रारंभ में दो वाइगोत्स्की भिन्न गतिविधियां हैं। भाषा विचार पर आधारित है पियाजे। भाषा वातावरण में एक उद्दीपक है बी एफ स्किनर। चार नंबर ऑप्शन ये रहेगा दोस्तों। यह आपका चौथा है, ये नीचे एक्स्ट्रा प्रिंट हुआ है दोस्तों नेक्स्ट प्रश्न का, तो चार नंबर ऑप्शन यहाँ पे क्या रहेगा आपका, सही रहेगा। तो कुल मिलाकर मित्रों आज हमने जो मनोविज्ञान की ये क्लास थी यूनिट के अनुसार, इसके अंदर हमने पांचवी यूनिट के पांचवी यूनिट के यहाँ पे पचास परसेंट देखे, कैसे लगे एक बार सभी मित्र कमेंट कर दे मेरे को। देखते हैं कौन-कौन साथी कमेंट करते हैं, जल्दी से कमेंट करें। और जिन मित्रों ने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है, शेयर भी बहुत सारे साथियों ने आज नहीं किया है, तो लाइक और शेयर करें। और जो नए साथी है वो तो पता है मेरे को, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेंगे। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।